उनके मिल्क जो सा दूध बिल्ली को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो कैट्स को भूख वगैरह लगती है तो हर बंदा ये कहता है यार बिल्ली को दूध डाल दो, देती हैं उनके निपल्स में से दूध नहीं आ रहा होता, तो कैट्स के बेबी जो से वो बोलते रहते हैं और लोग परेशान हो जाते हैं, लूज मोशन लग जाते हैं, उनके मैदे के अंदर सूजन हो जाती है। कि लोग जो स्टे कैट्स को दूध पिलाते हैं वो क्यों पिलाते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि कैट्स को दूध कब देना चाहिए, किस दौरान देना चाहिए, जिस टाइम कैट्स को दूध की ज़रूरत होती है। आपने Cats Ko Milk यूज़ करवाना है, लेकिन यूज़ करवाने का भी एक तरीका है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। आपने डब्बे वाला या बाहर खुले दूध जो आम नॉर्मली शॉप्स वाले देते हैं वो हरगिज़ नहीं देना। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? Hamza Aslam बात कर रहा हूँ Animals World Pets Clinic से। तो गाइस आज मैं आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जिस पे आप लोग बहुत ज़्यादा सर्चिंग भी करते हैं और यूजिंग भी करते हैं, जैसे कि मिल्क, कैट मिल्क। कैट मतलब मिल्क के रिलेटेड मैं वीडियो बना रहा हूँ कि मिल्क जो सा दूध बिल्ली को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, बिल्ली को दूध से बेनिफिट कितने हैं और कितने नुकसान दे, मतलब नुकसान है। और आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा लोग मतलब कैट्स को भूख वगैरह लगती हैं तो हर बंदा ये कहता है यार बिल्ली को दूध डाल दो। आपने देखा ही होगा अक्सर कहीं भी हम जाते हैं तो लोगों ने छोटे छोटे मतलब प्याले रखे होते हैं और उसमें मिल्क डाला होता है, दूध डाला होता है। बाकी मतलब बाहर की स्टे कैट्स लोगों ने मतलब काफ़ी लोग ध्यान रखते हैं, स्टे कैट्स को वगैरह दूध वगैरह डाल देते हैं। ऐसे ही लोग उनको देख के घर आके अपनी कैट्स को भी मिल्क डालते हैं, डब्बे वाला डाल देते हैं या फिर मतलब जो गाय भैंसों वाला होता है वो डाल देते हैं। और उसके बाद वो कहते हैं हमारी कैट्स को लूज़ मोशन लग गए हैं या वो बीमार हो गई है या कोई और काफ़ी ऐसी मतलब चीज़ें हो जाती हैं। इस फर्स्ट में तो बात ये करेंगे कि बिल्ली को दूध नहीं देना चाहिए। अगर बिल्ली को दूध देना है आपने तो दूध वो उस दौरान देना चाहिए जैसे आपने देखा होगा एक छोटा सा किटन होता है, वो अपनी माँ के साथ टू मंथ तक मतलब वन डे से लेके टू मंथ तक अपनी माँ का दूध वो पी सकता है। लेकिन अगर वो अपनी माँ का दूध, उसकी माँ के मतलब मतलब दूध नहीं आ रहा, फीमेल कैट में दूध नहीं आ रहा, तो आपने देखा होगा कुछ कैट्स मतलब बेबीज़ वगैरह देती हैं, उनके निपल्स में से दूध नहीं आ रहा होता, तो कैट्स के बेबी जो से वो बोलते रहते हैं और लोग परेशान हो जाते हैं कि हमारी कैट्स पता नहीं बच्चे क्यों बोल रहे हैं, परेशान होते हैं। और वो डॉक्टर के पास भागते हैं और डॉक्टर उनको चेक करता है तो वो देखता है कि डॉक्टर मतलब चेक करता है कि कैट, फीमेल कैट के मिल्क नहीं आ रहा होता। तो ऐसे केसेस आ जाते हैं। तो इस चीज़ से आपने परेशान नहीं होना, कोशिश करनी है आप अपनी कैट्स की डाइट अच्छी रखनी है, हेल्थ अच्छी रखनी है, बॉयल चिकन वगैरह देना है। उससे ये होगा कि कैट्स वीकनेस की वजह से उन मतलब मिल्क नहीं आता।
और इन केस अगर कैट के मतलब मिल्क नहीं आ रहा, बेबी ज़्यादा ही छोटे हैं, तो इनके लिए मिल्क रिप्रेसर आते हैं, वो आपने यूज़ करने हैं। आपने बाहर वाला मतलब जो नॉर्मली शॉप्स वगैरह से दूध मिलता है वो बिल्कुल नहीं देना, डब्बे वाला दूध वो भी बिल्कुल नहीं देना, क्योंकि आपने देखा होगा इंसानों के बच्चे भी मतलब छोटे बेबीज़ वगैरह पैदा होते हैं, अगर मदर मदर फीडिंग नहीं कर रहे तो उनके लिए स्पेशली मिल्क आते हैं जो यूज़ करते हैं। वैसे भी मतलब आपने देखा होगा डब्बे वाला दूध या मतलब नॉर्मली जो खुला दूध होता है वो यूज़ नहीं करते। और आप जितना हो सके अपनी कैट्स को आपने मिल्क नहीं देना, मिल्क कैट्स के लिए नुकसानदेह है। जब आप, आप अपनी Cats Ko Milk देते हैं उनसे मसला ये होता है, फर्स्ट हैंड तो उनको लूज़ मोशन लग जाते हैं, उनके मैदे के अंदर सूजन हो जाती है और भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जैसे बाल टूटने लग जाते हैं, वॉमिटिंग्स आना स्टार्ट हो जाती हैं और भी काफ़ी ज़्यादा बीमार होने का ख़तरा होता है। आप फिर मतलब इस वीडियो में ये देख रहे होंगे कि हमज़ा भाई मतलब चले हम तो दूध नहीं पिलाते, बाकी लोग जो स्टे कैट्स को दूध पिलाते हैं वो क्यों पिलाते हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारी कैट जो सी होती है वो इंडोर होती हैं, घर में रखते हैं हम, वो सेंसिटिव होती हैं। बाहर जो स्टे कैट्स होती हैं उनका जो डाइजेस्ट सिस्टम है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, वो ऐसी चीज़ें भी खाती हैं जो मतलब ख़राब होती हैं कुछ भी, क्योंकि उन्होंने अपना पेट तो भरना है। दूध मतलब इन केस वो नहीं भी पीते, उन्होंने कहीं ना कहीं या मतलब आपने देखा होगा आ, मतलब कहीं मतलब कूड़े वगैरह के मतलब एक दान में कोई हड्डी मिल गई है, कुछ भी मिलता है उनको खाने के लिए जो उनको पसंद आता है वो खा लेती हैं, और वो खा खा के उनका डाइजेस्ट सिस्टम काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और उसके बाद उनके पास कोई रूम तो होता नहीं है, कोई छत तो होती नहीं है रहने वाली, बारिश में मतलब तूफ़ान में या कोई कुछ भी ऐसी मौसम आपको पता है चेंज होता रहता है, तो उसमें कैट जो सी है वो अपने स्टे कैट जो सी है वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेती है। अल्लाह ताला ने मतलब एक निज़ाम बनाया है, जैसे आपने देखा होगा हम इंसान भी हैं, इंसानों में मतलब एक नॉर्मल इंसान है वो गर्मी में मतलब उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है कि वो बाहर निकलता है बहुत गर्मी है, पसीने आ गए हैं। इंसानों में ऐसे लोग भी हैं जो तंदूर में रोटियां लगा रहे होते हैं गर्मी में शदीद, लेकिन वो पूरा दिन एफर्ट करते हैं, मतलब उन्होंने अपने उस माहौल में अपने आप को ढाल लिया है। लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि आप जो अपनी घर वाली कैट्स हैं उनको दूध बिल्कुल मत दें, क्योंकि दूध कैट्स के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। किस टाइम यूज़ करना है मैं आपको ये बता देता हूँ कि दूध अगर आपने यूज़ करना ही है, मैं आपको बताता हूँ कि दूध कब देना चाहिए। फर्स्ट के मतलब कैट अगर मिल्क नहीं, मतलब उसके छोटे बेबीज़ हैं और उसको मिल्क नहीं आ रहा, तो उस दौरान आपने मिल्क रिप्रेसर यूज़ करने हैं। मिल्क रिप्रेसर में मतलब काफ़ी ब्रांड्स हैं, उस पर भी मैं आपको मतलब एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा दूध जो बेबीज़ हो उनके लिए बेस्ट होता है। उसके बाद मिल्क आपने उस दौरान यूज़ करना है जब कैट को कब्ज़ हो जाए। कब्ज़ जैसे आपने देखा होगा कुछ कैट्स मतलब खाना वगैरह खाती हैं हर चीज़, लेकिन उनको वॉशरूम नहीं आ रहा होता और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं कैट्स, क्योंकि कैट्स बोल के तो आपको दिखा नहीं सकती कि हमें क्या प्रॉब्लम है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो देखते हैं कि हमारी कैट्स वॉशरूम नहीं कर ली, वो डॉक्टरों के पास जाते हैं और फिर डॉक्टर उनको सजेस्ट करते हैं, उनका ट्रीटमेंट करते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो मतलब जिनके पास डॉक्टर की फैसिलिटी नहीं है या फिर ऐसे लोग हैं जो डॉक्टर को अफोर्ड उस टाइम नहीं कर सकते या फिर उनके पास डॉक्टर की फैसिलिटी काफ़ी काफ़ी दूर है, तो उस दौरान जब कैट को कब्ज़ हो जाए तो उस दौरान आपने Cats Ko Milk यूज़ करवाना है। लेकिन यूज़ करवाने का भी एक तरीका है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट हैंड आपने जितना मिल्क लेना है, वन परसेंट मतलब वन परसेंट से वन मिल्क लेना है, उतना ही आपने वाटर लेना है। मतलब अगर आप मतलब छोटा सा मतलब छोटा ग्लास मिल्क का लेते हैं तो उतना ही सेम क्वांटिटी में वाटर का भी लेना है, पानी का भी लेना है, ठीक है। उन दोनों को मिला के मिक्स करके फिर देना है। जब उस दौरान कब्ज़ के दौरान आप मिल्क और पानी दोनों की क्वांटिटी सेम मिला के अपनी कैट्स को देंगे तो उसकी कब्ज़ जोन सी होगी, कब्ज़ जोन सी उसको होगी वो ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। ये आपको बहुत ज़्यादा मैंने आपको बेनिफिट वाली मतलब चीज़ें बता दी हैं कि कैट्स फर्स्ट हैंड आपने अपनी Cats Ko Milk नहीं देना। इन केस अगर देना है तो जब उनको कब्ज़ वगैरह या कोई ऐसा इशू हो जाए फिर तो देना है। और उसके बाद छोटे बेबीज़ को आपने डब्बे वाला या बाहर खुले दूध जो आम नॉर्मली शॉप्स वाले देते हैं वो हरगिज़ नहीं देना, क्योंकि वो आपकी कैट के लिए भी और आपके कैट के बेबीज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। इससे उनकी कैट्स की, आपके कैट्स या बेबीज़ की जान भी जा सकती है। तो गाइज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी और इसी मतलब ऐसी वीडियोस इंशाल्लाह हम आपके लिए काफ़ी लेके आते रहेंगे। और आपकी सपोर्ट का बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। इंशाल्लाह ऐसे ही हम आपसे मुलाकात डेली बेसिस पे करते रहेंगे। हमारी मतलब हमें दुआओं में अपनी याद रखिएगा, ठीक है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।